तो क्या होगा अगर आपको सर्वाइव करना पड़े 100 days as a reaper. सोचो कि आप एक नॉर्मल इंसान हो और आप मर जाते हो, फिर आप बन जाते हो एक REAPER. तो एज अ REAPER मुझे लोगों को मारना और उनकी सोल कलेक्ट करना बहुत पसंद है। तो मुझे लॉर्ड स्केलेटन ने बोला है कि मुझे 100 दिन में 100 सोल्स कलेक्ट करना है, वरना वो मुझे मार देगा। तो क्या मैं सर्वाइव कर पाऊंगा 100 days as a REAPER? जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक के देखना। तो अगर तुम्हें वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक करो और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं वन, बस मुझे तुम्हारा लाइक चाहिए। और हम 350 के सब्सक्राइबर्स के बहुत ज्यादा क्लोज है, तो नीचे जो तुम्हें सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है जल्दी से जाकर उसे दबा दो। तो अब ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो मैं स्पॉन होता हूँ एज अ REAPER, हाँ वही जो लोगों को मार के उनकी सोल कलेक्ट करता है। तो मैं यहाँ पे स्पॉन हुआ था एक अजीब सी जगह पे जो कि था नेदर पे, और एक काफी बड़ा बेस था, शायद किसी का कैसल था। और तभी मैं देखता हूँ यहाँ पे मुझे दिखते हैं कुछ डेड नाइट्स, यानी कि मरे हुए सिपाही, और यहाँ पे ये लोग मेरी तरफ ही आ रहे थे। और यार मैंने तो कुछ किया भी नहीं था अभी तक के। तो जल्दी से मैं जाता हूँ इनमें से एक के पास। तो ये मुझे बताता है कि मैं लॉर्ड स्केलेटन यानी कि जो यहाँ का मेन डीमन है उसके कैसल में हूँ, और उसने मुझे बुलाया अभी क्योंकि एक REAPER की पोस्ट खाली हो चुकी है, इसके पहले वाला REAPER मर चुका है। तो ये मुझे बताते कि तुम अंदर जाके उनसे मिल सकते हो। तो मैं जाता हूँ अंदर की तरफ, और तभी पता नहीं यहाँ पे मुझे कुछ अजीब से क्रिएचर दिख रहे थे जो कि शायद आग में बैठ के नहा रहे थे। सही बात है यार, वैसे भी ठंडी बहुत ज्यादा बढ़ गई है। तो मैं आगे बढ़ता हूँ और मुझे यहाँ पे दिखता है वो लॉर्ड स्केलेटन, और मैं जल्दी से आके उससे बात करना चालू करता हूँ। और यार ये दिखने में बहुत ज्यादा खतरनाक और बहुत ज्यादा बड़ा था। तो ये मुझसे बोलता है,
या तो तुम मेरे लिए काम करोगे या तो फिर मैं तुम्हें मार दूंगा।
ठीक है मैं काम कर लूंगा आपके लिए लॉर्ड स्केलेटन,
लेकिन उससे पहले क्योंकि तुम बहुत ज्यादा कमजोर हो तो मैं तुम्हें दूंगा एक grim reaper का हथियार।
तो वो मुझे दे देता है grim reaper का ब्लेड, जिसका नाम मुझे नहीं पता क्या होता है, लेकिन बहुत खतरनाक था ये। तो वो मुझे बोलता है कि मेरे पास सौ दिन है, अगर मैंने सौ दिन में सौ सोल नहीं लेके आया तो मुझे मार देगा। तो मेरे ऊपर फेंकता है एक पोशन जिसकी मदद से मैं उड़ सकता था। तो जल्दी से मैं बढ़ता हूँ आगे, और मुझे बोलता है कि यहाँ पे एक पोर्टल है जिसकी मदद से मैं दूसरे वर्ल्ड में जा सकता हूँ। और यार सौ सोल मारना तो बहुत ज्यादा आसान है क्योंकि मेरे पास इतना खतरनाक हथियार है। तो जैसे मैं पहुंचता हूँ इस नए वाले वर्ल्ड में, यहाँ पे मुझे कुछ अजीब से लोग दिखना चालू होते हैं। तो मैं बिना रुके इन्हें मारना चालू करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने कलेक्ट किया था अपना पहला सोल, और बिना रुके मुझे जो भी दिखता है मैं उसे मारना चालू करता हूँ। यहाँ पे दो तीन कुत्तों को भी मार देता हूँ, और ये शायद कोई ट्राइब लोग होते हैं तो इनको भी जल्दी जल्दी से निपटाना चालू करता हूँ। यहाँ पे एक अजीब सी टाइप की औरत होती है व्हाइट कलर की, उसको भी खत्म कर देता हूँ। अभी तक के मेरे पास सात सोल तो हो चुके थे। तो मैं जल्दी से आगे बढ़ता हूँ। काफी दिनों तक कि मुझे कोई भी नहीं दिखता है, और मैं यहाँ पे पहुंच जाता हूँ अलग अलग बायोम में, और यहाँ पे मुझे एक अजीब सी उड़ने वाली औरत दिखती है जिसके पास पंख थे। तो जल्दी से मैं इसको भी निपटा देता हूँ यहाँ पे, और मेरे पास आठ सोल हो चुका था। और धीरे धीरे करके मैं बहुत ज्यादा ताकतवर होते जा रहा था। तो जल्दी से मैं उड़ता हूँ यहाँ से, और अगले काफी दिनों तक मैं घूमते रहता हूँ। तो मुझे यहाँ पे दिखती है काफी सारी गाय, तो जल्दी से मैं इनको मारना चालू करता हूँ क्योंकि मुझे खाना चाहिए था, और साथ में मुझे इनकी सोल भी मिल जाती है। तो मेरे पास हो चुके थे अभी दस सोल, और यहीं पे बाजू में मुझे दिखता है एक विलेज। तो जल्दी से मैं बढ़ता हूँ आगे, और यहाँ पे मुझे और काफी सारे विलेजर दिखते हैं। तो जल्दी से मैं इनको एक एक करके मारना चालू करता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे एक फार्मर को मारता हूँ, और वो भी गोलम के सामने। तो पता नहीं ये क्या कर रहा था। तो क्योंकि गोलम का खून नहीं खौल रहा था तो मैं एक और विलेजर को मारता हूँ उसके सामने।
तो मुझे मालूम चल चुका था कि ये गोलम फट्टू है। तो मैं जल्दी जाके उसको मारता हूँ, लेकिन फिर मैं उड़ना चालू करता हूँ, क्योंकि इसका डैमेज बहुत ज़्यादा गंदा होता है। तो मेरे हार्ट भी बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो मुझे जल्दी से कुछ खाना पड़ता है और उसके बाद मैं वापस से जाता हूँ और उसे एक शॉट में मार के खत्म कर देता हूँ। और इसको मारने के बाद मैं और भी ज़्यादा ताकतवर हो चुका था और मुझे यहाँ पे कुछ आयरन के इंगट्स भी मिल जाते हैं और मुझे यहाँ पे दिखता है घोड़ा, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ जाता है। तो मैं जल्दी से आता हूँ उसके पास, मैं बैठने की कोशिश करता हूँ लेकिन बात नहीं मानता है। तो मैं जल्दी से इसको कन्वर्ट कर देता हूँ सोल REAPER के हॉर्स में और ये भी एकदम खतरनाक स्केलेटन वाला हॉर्स बन चुका था। और तभी यहाँ पे आ जाते कुछ गार्ड विलेजर्स और बिना रुके मुझे मारना चालू करते हैं। तो मैं भी उनको जल्दी से निपटा देता हूँ। उसके बाद मेरी हेल्थ कम हो जाती है। तो मैं जल्दी से घर के अंदर से जाके एक चेस्ट में से निकाल लेता हूँ ब्रेड और जल्दी से उसमें से कुछ ब्रेड खा भी लेता हूँ मैं। और उसके बाद मैं बढ़ता हूँ आगे। तो मुझे यहाँ पे देखता है छोटा सा बच्चा। तो मैं इसको मारता नहीं हूँ, पता नहीं क्यों मैं इसको छोड़ देता हूँ। और उसके बाद मैं पूरे विलेज को आग लगा देता हूँ और मुझे नहीं पता यहाँ पे कितने लोग मरते हैं। तो मैं जल्दी से आगे बढ़ता हूँ और पूरा दिन खत्म हो जाता है, रात हो जाती है। तो मुझे यहाँ पे आगे में दिखता है ग्रेव यार्ड। तो जल्दी से मैं इस ग्रेव यार्ड में आता हूँ। तो यहाँ पे मुझे दिखते हैं काफी सारे क्रॉस साइन और इसमें अलग अलग नाम लिखे हुए थे, जैसे इसमें लिखा हुआ था शॉर्ट्स। तो तुम्हें अब से चैनल में शॉर्ट्स भी दिखने वाले हैं। तो दूसरे वाले में देखता हूँ यहाँ पे Flick Empire लिखा हुआ था और यहाँ पे लिखा हुआ था dash empire और तभी उसका भूत वहाँ से बाहर आता है। तो जैसे मुझे देखता है मेरे पास आता है और उसके बाद मुझसे बोलता है कि बस तुम ही हो जो मेरी हेल्प कर सकते हो, क्योंकि जिसने मुझे मारा अगर तुमने उसे मार दिया तो मुझे मुक्ति मिल जाएगी और ये काम सिर्फ एक सोल REAPER ही कर सकता था। तो पता नहीं क्यों मैं इसकी हेल्प करने के लिए मान जाता हूँ और मुझे और भी यहाँ पे काफी सारे घोस्ट दिखते हैं। तो मैं जल्दी से इसकी बताए हुए रास्ते पे जाता हूँ और ये भी मेरे साथ साथ आता है पीछे। तो काफी दिन तक हम चलते रहते हैं और फिर मुझे यहाँ पे दिख जाता है इसका घर। तो जल्दी से मैं यहाँ पे लैंड करता हूँ और मुझे यहाँ पे दूर में दिखते कुछ हंटर्स। तो ये मुझे बताता है कि इन लोग ने इसको मारा था। तो मैं जल्दी से इसको मारना चालू करता हूँ और इनको भी निपटा देता हूँ और इनकी भी सोल मुझे मिल जाती है और एक यहाँ पे छुप जाता है और मुझे गन से मारता है। तो लेकिन मैं इसको भी निपटा देता हूँ और इनको मारने के बाद मुझे एक अजीब सा ब्लड वेसल मिलता है। उसको पीते ही मेरी हेल्थ पूरी फुल हो जाती है। तो उसके बाद ये मुझे बोलता है कि अब इसका टाइम आ चुका है इस जगह को छोड़ने का। तो एकदम से मौसम चेंज होना चालू होता है और ये ऊपर की तरफ जाता है। अब तुम कमेंट में मुझे बताओ कि ये हेल में जाएगा या हेवन में। तो वापिस से मौसम ठीक हो जाता है और मैं बढ़ता हूँ आगे, लेकिन पता नहीं कैसे क्या मैं एकदम से पहुंच जाता हूँ नेदर में और अपने आजू बाजू देखता हूँ तो मैं वापिस से उस पहुंच चुका था लॉर्ड स्केलेटन के कैसल में। तो जैसे मुझे देखता है मेरे पास आता है और मुझसे बोलता है,
मैंने तुम्हें सिर्फ मासूम लोगों को मारने के लिए और उनका सोल कलेक्ट करने के लिए बोला था, किसी की हेल्प करने के लिए नहीं।
तो फिर इतना सब बोलने के बाद वो मुझे एक फाइट मारता है और मेरी हेल्थ बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो मैं इसे बोलता हूँ कि तुम मुझे माफ़ कर दो और मैं इसे हथियार वापस कर देता हूँ। और अब बोलता है कि अब तुम्हें कैसे भी करके हंड्रेड सोल्स को मारना पड़ेगा और उसने मेरा हथियार भी छीन लिया था और मुझे वापस से फेंक देता है नॉर्मल वाले वर्ल्ड में। तो मैं जल्दी से खा लेता हूँ पहले कुछ ब्रेड और मेरे पीछे पड़ चुका था एक क्रोकोडाइल। तो मैं जल्दी से यहाँ से उठ जाता हूँ और काफी दिनों तक मैं यहाँ भटकते रहता हूँ। और यहाँ पे मुझे दिखती कुछ अजीब सी ग्लोइंग वाली एंजल्स जो कि यहाँ पे बहुत ज्यादा थे और मैं देखता हूँ तो एकदम छोटे से थे लेकिन बहुत ज्यादा ग्लो कर रहे थे, पता नहीं क्यों। तो उनमें से एक मेरे पास आती है और मुझसे आके बोलती है कि इन्हें मेरी हेल्प चाहिए और पता नहीं क्यों सब मुझे हेल्प करने के लिए क्यों बोल रहे थे, लेकिन तो भी मैं मान जाता हूँ। तो ये मुझे बताती है कि एक अजीब सा राक्षस है जो कि काफी सारे एंजल्स को मार रहा है, पता नहीं क्यों।
और एक एक करके सबको खत्म कर रहा है। तो ये मुझे बोलती है कि तुम उसे मार दो, उसके बदले में ये मुझे बहुत सही चीजें दे सकती है। तो मैं सीधा जाता हूँ उसे मारने के लिए और जैसे मुझे देखता है मुझे मारना चालू करता है और सही में यार इसका डैमेज बहुत ज्यादा खतरनाक था। तो जल्दी से मैं आगे बढ़ता हूँ और फिर उड़ना चालू करता हूँ और उड़ने के बाद भी मुझे बहुत गंदा डैमेज देता है। तो आखिरी में मैं इसे कुछ लास्ट के हिट मारता हूँ और ये यहाँ पे मर चुका था और उसके बाद मुझे इसकी भी सोल मिल जाती है। फिर नेक्स्ट डे होता है और ये मुझे देती है एक खतरनाक वाला आर्मर जो कि मैं पहन लेता हूँ और ये एकदम खतरनाक वाला सोल REAPER का आर्मर था। तो मैं थोड़ा अजीब सा दिख रहा था, इसके पहले मेरे पैर नहीं दिख रहे थे। और उसके बाद ये मुझे देती है सोल REAPER का हथियार जो कि एकदम खतरनाक वाला होता है। पता नहीं मैं कौन सा फालतू वाला यूज कर रहा था अभी तक के। तो मैं जल्दी से रख लेता हूँ वाला हथियार और अब मैं बन चुका था एक पूरा कंप्लीट सोल REAPER. तो जल्दी से मैं जगह से उड़ना चालू करता हूँ और काफी दिनों तक मैं यहाँ पे उड़ते रहता हूँ। तब तक कि तुम इस वीडियो को लाइक कर दो। तो मैं आगे बढ़ता हूँ और मुझे यहाँ पे दिखता है एक अजीब सा विलेज जहाँ पे मुझे दिख रहे थे घोड़े और इंसानों का कॉम्बिनेशन। तो पहले तो ये लोग मुझे मारना चालू करते हैं, इनको लगता है कि शायद मैं इन्हें मारने आया हूँ, लेकिन मैंने समझाता हूँ कि मैंने मारने नहीं आया हूँ, मैं इनकी हेल्प करने के लिए आया हूँ। और उसके बाद ये मेरी बात मानते हैं और ये मुझे बताते हैं कि यहाँ पे एक अजीब सा वॉर्म है जिसका नाम है डेथ वॉर्म, वो इन सबको मार रहा है और ये मुझे मिलेगा डेजर्ट में। तो जल्दी से मैं जाता हूँ उसको मारने के लिए और आगे बढ़ता हूँ। तो मुझे यहाँ पे कुछ तो अजीब सा दिख रहा था, तो मैं खोदना चालू करता हूँ और इसी के अंदर था वो डेथ वॉर्म। तो जल्दी से मैं जैसे खोदता हूँ ये सीधा मुझे मारना चालू करता है और फेंक देता है आसमान में। और उसके बाद यहाँ वहाँ कूदते रहता है और पता नहीं बहुत गंदी तरीके से मेरे ऊपर अटैक करता है बीच बीच में। और ये कूद तो ऐसे रहा है जैसे कि पानी में कूद रहा हो सीधा, और ये मुझे एक फाइट में पूरा ऊपर फेंक दे रहा है। और वो तो अच्छा कि मुझे कोई डैमेज नहीं होता है। तो मैं इसे कुछ देर तक देखते रहता हूँ और जैसे ही एक बार मेरे ऊपर कूदना चालू करता है मैं सीधा उसको मारता हूँ और यहाँ पे खत्म कर देता हूँ। तो इसको मारना थोड़ा मुश्किल तो था, लेकिन आखिरकार मैंने इसे खत्म कर दिया था। और मुझे इसका एग मिलता है, तो जल्दी से मैं एग रखता हूँ और गलती से मैं इसको वापस से स्पॉन कर देता हूँ। तो यार तुम में से किसी ने कुछ भी नहीं देखा, ठीक है। तो जल्दी से मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ और उसके बाद मुझे यहाँ पे दिखता है एक मंदिर और मुझे नहीं पता था ये किसका मंदिर है। तो जल्दी से यहाँ पे मूर्ति मिलती है, उसको तोड़ता हूँ। यहाँ पे चेस्ट में मुझे मिल जाता है गोल्डन एप्पल, तो जल्दी से मैं रख लेता हूँ अपने पास और आगे देखता हूँ। तो मुझे यहाँ पे दिखते हैं और काफी सारे रीपर्स जो कि मेरी तरह ही थे और ये लोग मुझे बताते हैं कि इनको भेजा था उस लॉर्ड स्केलेटन ने मुझे मारने के लिए। तो इतना सब बोलने के बाद वो तीनों बिना रुके मुझे मारना चालू करते हैं। तो मैं उनको मारने की कोशिश करता हूँ, लेकिन वो लोग बहुत गंदा डैमेज देते हैं। और पता नहीं उनमें से एक तो क्या कर रहा था, एक ब्लू कलर की आग निकाल रहा था जिसकी वजह से मुझे बहुत गंदा डैमेज हो रहा था, लेकिन मैं जल्दी से उसको भी निपटा देता हूँ। और ये ब्लू कलर की आग कैसे निकाल सकता है यार। और उसके बाद यहाँ पे देखता हूँ एक आखिरी REAPER बचा था, लेकिन तभी यहाँ पे कूदता है कोई ऊपर से और ये और कोई नहीं, ये थे ज्यूस। तो जल्दी से उसको खत्म कर देते हैं और फिर मेरे पास आके मुझसे बोलते हैं इन्हें पता है कि अब मैं अच्छा बन चुका हूँ और मैं सिर्फ बुरे लोग को मार रहा हूँ और उनकी सोल कलेक्ट कर रहा हूँ। तो ये चाहते कि मैं इनकी हेल्प करूँ ज़ॉम्बी गॉड को मारने के लिए, तो मैं मान जाता हूँ। लेकिन तभी मेरे पीछे काफी सारे ज़ॉम्बीज का अटैक हो जाता है, मतलब ज़ॉम्बी गॉड का नाम लेने से ज़ॉम्बी स्पॉन हो जाते हैं। तो जल्दी से हम इन सबको निपटा देते हैं और अगले दिन हम काफी दूर तक के चलते रहते हैं। काफी दिनों तक के मैं इनके पीछे पीछे उड़ते रहता हूँ और फिर उसके बाद आखिरकार हमें मिल जाता है ज़ॉम्बी गॉड का कैसल, जो कि था एकदम खतरनाक वाले आइस बायो में। तो ये मुझे बताते कि इसी कैसल के अंदर रहता है ज़ॉम्बी गॉड। और तभी यहाँ पे मौसम भी खराब हो जाता है और एकदम से काफी सारे ज़ॉम्बी स्पॉन होना चालू होते हैं। तो मैं जाता हूँ और एक एक करके उनको मारना चालू करता हूँ बिना रुके। और पता नहीं ये तो कुछ अजीब सा टाइप का ज़ॉम्बी था, मैं एक मार रहा था और तीन चार उसके अंदर से निकल रहे थे, मतलब ये हाइड्रा वाला ज़ॉम्बी था। तो यहाँ पे पूरी ज़ॉम्बी की फौज मेरे पीछे पड़ जाती है, लेकिन हम दोनों मिलकर पूरे ज़ॉम्बीज को खत्म कर देते हैं। उसके बाद मैं जाता हूँ उनके साथ अंदर और तभी यहाँ पे मुझे दिखते कुछ फ्रोजन ज़ॉम्बीज जो कि मेरे ऊपर आइस बॉल फेंक रहे थे। तो मैं जल्दी से आके इनको भी निपटा देता हूँ।
और फिर मैं कुछ देर के बाद देखता हूँ आसमान में तो लाइटनिंग होती है और यहाँ से नीचे उतरता है ज़ॉम्बी गॉड जो कि पूरा एकदम खतरनाक दिख रहा था। तो जैसे हमें देखता है बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है। उसके बाद पूछता है कि हम लोग क्यों आए, तो हम इसे बोलते हैं कि हम इसे मारने के लिए आए। तो ये और भी ज्यादा पागल हो जाता है और बोलता है कि अब तो तुम लोग यहाँ से जिंदा बाहर भी नहीं जा सकते। और फिर बिना रुके यहाँ पे ज़्यूस उसे मारना चालू करते हैं। उसकी हेल्थ बहुत ज्यादा कम हो जाती है, लेकिन फिर उसके बाद यहाँ पे एकदम से लाइटनिंग स्ट्राइक करता है और फिर बिना रुके इन दोनों के बीच में खतरनाक वॉर चलते रहती है। काफी देर तक के लोग लड़ते रहते हैं, लेकिन आखिर में वो ज़्यूस को मार देता है। और मैं जल्दी से बाहर निकलता हूँ ये सब देखते हुए और मुझे यहाँ पे मिल जाता है ज़्यूस का बोल्ट। जल्दी से मैं इसको रख के अपने पास यहाँ से भाग जाता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे नहीं मारना था। लेकिन अब मैं ज़्यूस का बदला लेने आऊंगा इस ज़ॉम्बी गॉड को मारने के लिए। तो जल्दी से मैं आगे उठ जाता हूँ और उसके बाद मुझे यहाँ पे दिखते हैं कुछ मूस जो कि लड़ रहे थे आपस में और मेरे पास एकदम नया बोल्ट भी आया था। तो मैं इसका यूज करता हूँ इन मूस के ऊपर और बिना रुके इनको जला जला के मारना चालू करता हूँ। तो उसमें से ये भी मर जाता है और मुझे काफी सारे सोल और मिल चुके थे। तो यार ये तो बहुत ज्यादा खतरनाक चीज थी। तो मैं जल्दी से इसको लेके आगे बढ़ता हूँ और अब मुझे नहीं पता था कि मुझे कहाँ जाना चाहिए। तो मैं आगे बढ़ता हूँ तो मुझे यहाँ पे कुछ दिन उड़ने के बाद यहाँ पे मिल जाता है एक विलेज जहाँ पे एक खतरनाक वाला अटैक चल रहा था। एक कोई तो अजीब सा बीस्ट था जो कि कुछ विलेजर्स को मार रहा था बिना रुके और मेरे आंखों के सामने इसने एक दो विलेजर्स की सोल भी ले लिया था। तो मैं जल्दी से आता हूँ और तभी यहाँ पे पता नहीं मौसम चेंज हो जाता है। तो मैं देखता हूँ कि यहाँ पे मुझे दिखता है गार्ड विलेजर जो कि उसको मारा था अपने पैर से और ये बहुत अजीब सा लग रहा था दिखने में। तो जैसे मुझे दिखता है मेरे पास आता है और मुझे पहले एक फाइट मारता है। उसके बाद बोलता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। वो बोलता है कि तुम्हें तो लॉर्ड स्केलेटन ने बाहर निकाल दिया था और अब मुझे वो काम दे दिया है सोल कलेक्ट करने का। तो मैं बोलता हूँ कि अभी मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला और जल्दी से फिर मैं इसे मारना चालू करता हूँ। तो बिना रुके मैं इसे मारता हूँ, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा ताकत थी, शायद उस लॉर्ड स्केलेटन ने इसे बहुत ज़्यादा ताकत दिया होगा। तो मैं इसको एकदम बोल्ट से मारना चालू करता हूँ। तो बीच बीच में जलता भी है, लेकिन फिर मैं इसे मारता हूँ बिना रुके और मुझे उड़ना पड़ता है। और कुछ देर उड़ने के बाद अपनी हेल्थ थोड़ी फुल कर लेता हूँ और अब बस इसे मारने का टाइम आ चुका था। तो मैं सीधा उतरता हूँ और बिना रुके उसे मारना चालू करता हूँ और फिर एक लास्ट फाइट मार के उसे ख़त्म भी कर लेता हूँ। और इसकी सोल मिलने के बाद तो मैं और भी ज़्यादा ताकतवर हो चुका था। तो मुझे जल्द से जल्द लॉर्ड स्केलेटन को मारना पड़ेगा, लेकिन मैं जल्दी से आगे बढ़ता हूँ। तो मुझे यहाँ पे दिखता है एक विलेजर और ये मुझे बोलता है कि अच्छा वो तुमने उसे मार दिए, वो काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पे मार रहा था बहुत दिनों से। तो ये बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और मुझे देता है बो एंड एरो। तो मैं जल्दी से इसको ट्राई करता हूँ एक विलेजर में और पता नहीं है फिर कुछ देर के बाद मर जाता है जल के। तो मुझे एक और सोल मिल जाती है। तो मैं जल्दी से यहाँ से भागता हूँ उससे पहले कि कोई मुझे मारे। तो मैं यहाँ से उड़ते हुए काफ़ी दिनों तक के आगे बढ़ता हूँ। उसके बाद मुझे यहाँ पे दिखता है एक ब्लैक कलर का सोल जो कि पता नहीं ऐसे ही भटक रहा था। तो जल्दी से मैं इसे भी मार लेता हूँ क्योंकि ऐसे भटकने से अच्छा मैं ही इसे अपने पास रख लूँ। तो मरने से पहले ये अपने पास गिरा देता है एक आयरन का इंगट, तो उसे भी रख के मैं जल्दी से आगे बढ़ता हूँ। तो फिर अगले कुछ दिन तक के मैं यहाँ वहाँ घूमते रहता हूँ, काफ़ी सारे लोगों को मारता हूँ। और उसके बाद मुझे यहाँ पे मिल जाता है एक स्काई विलेज जिसके बारे में मुझे ज़्यूस ने बताया था। लेकिन यहाँ पे उतरने के बाद मुझे दिखता है एक अजीब सा राक्षस जो कि बिना रुके यहाँ के विलेजर्स को मार रहा है। तो मैं जल्दी से जाता हूँ और मेरे सामने भी एक और को मार के उसकी सोल कलेक्ट करता है। तो मैं इसे पूछता हूँ कि ये कौन है और इसको किसने यहाँ पे भेजा है। तो ये मुझे बताता है कि इसको भी लॉर्ड स्केलेटन ने भेजा है लोगों को मारने के लिए और उनकी सोल कलेक्ट करने के लिए। तो उसके बाद मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और फिर मैं इसे मारना चालू करता हूँ, लेकिन वो भी मुझे बहुत गंदा हिट मारता है। तो मैं जल्दी से उठ जाता हूँ और पता नहीं ये लॉर्ड स्केलेटन किस किस को लेके आ रहा है और सीधा यहाँ से नीचे गिर जाता है, लेकिन तो भी कुछ नहीं होता इसे। और फिर पता नहीं कैसे ये उड़ने वाली औरत फिर से आ जाती है और मुझे मारना चालू करती है, तो मैं इसे ख़त्म कर देता हूँ। और पता नहीं ये अजीब सा कुत्ता था जिसके आजू बाजू पूरे कांटे लगे थे, इसको भी निपटा देता हूँ। और फिर वापस इसको मारता हूँ अपनी बोल्ट से, और उससे भी उससे ज़्यादा कुछ नहीं होता, ये मुझे सीधा फेंक देता है पानी में। तो जल्दी से मैं पानी से बाहर निकलता हूँ और दूर से इसको बो से मारना चालू करता हूँ और ख़त्म भी कर देता हूँ। और फिर एकदम से मौसम ठीक भी हो जाता है और मैं आगे बढ़ता हूँ और वापस से उड़ते हुए जाता हूँ मैं स्काई विलेज में। और फिर आराम से बैठ के मैं यहाँ पे देखता हूँ ये सनसेट, और काफ़ी देर तक ऐसे आराम से बैठे रहता हूँ। और उसके बाद फिर यहाँ पे मेरे सामने से आता है एक विलेजर, जो कि आखिरी विलेजर बचा हुआ था, और एकदम से पता नहीं फैंटम भी मेरे ऊपर अटैक करना चालू करते हैं, तो इनको भी मार के इनकी सोल कलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मुझे बताता है कि इस सब के पीछे है लॉर्ड स्केलेटन, जिसने हेट्स को और काफ़ी सारे जो गॉड जैसे कि zombie गॉड, इन सबको अपने पास रख लिया है। और फिर बिना रुके ज्यूस को मारने के लिए इसने हेट्स को भेज दिया था, पर लेकिन हेट्स मार नहीं पाता है तो सीधा कूद जाता है नीचे। तो फिर सुबह भी हो जाती है और काफ़ी देर के बाद ये लेके आता है मेरे लिए एक बुक एंड क्विल। तो जैसे मैं खोलता हूँ यहाँ पे नाम लिखा था बीस्ट बॉक्सर और उसके कोऑर्डिनेट्स भी थे। तो मुझे पता था कि यहाँ पे जाने के बाद मुझे हेट्स का कुछ पता चल पाएगा। तो मैं जल्दी से आता हूँ उस जगह पे और काफ़ी दिन लग जाते हैं। तो यहाँ पे मुझे दिखता है एक टावर, तो जल्दी से मैं यहाँ पे उतरने की कोशिश करता हूँ तो पेड़ से टकरा जाता हूँ, बाहर निकलता हूँ तो मुझे यहाँ पे दिखता है बीस्ट बॉक्सर, जो कि सही में यार बहुत ज़्यादा खतरनाक था और बहुत ज़्यादा इसकी बॉडी भी थी और बहुत ख़तरनाक भी दिख रहा था एकदम। तो मैं इसे बोलता हूँ कि हेट्स का है, तो वो मुझे बोलता है कि मैं तुम्हें नहीं बताऊँगा, और फिर एकदम ख़तरनाक तरीके से बॉक्सिंग वाले मूव करना चालू करता है और इसके हाथ बहुत ज़्यादा ख़तरनाक तेज़ थे एकदम। तो मैं इसे सोचता हूँ कि लाइटनिंग से मारता हूँ, लेकिन ये जलना चालू होता है, कुछ ज़्यादा होता नहीं है। और मैं इसको जब बो एंड एरो से मारता हूँ तब तो कुछ होता ही नहीं है। तो मैं सीधा अपने मेन हथियार से मारना चालू करता हूँ, लेकिन मेरी हेल्थ बहुत ज़्यादा कम कर देता है ये। और फिर पता नहीं एकदम से ज़मीन को मारना चालू करता है, तो मैं वापस से लाइटनिंग से मारना चालू करता हूँ और एक लास्ट हिट मारता हूँ और ये मर जाता है। तो मरने के बाद मुझे यहाँ पे दिखता है इसका बुक एंड क्विल, जिसमें कि लिखा हुआ था कि कहाँ पे मुझे हेट्स मिलने वाला है। तो जल्दी से मैं उसको रखता हूँ अपने पास और फिर मैं खोल लेता हूँ। तो यहाँ पे मुझे दिखता है कि कॉलेजियम में मुझे मिलने वाला है हेट्स, और जो कि यहाँ से बहुत ज़्यादा दूर था। तो वहाँ तक पहुँचने के लिए मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। और मैं यहाँ पे देखता हूँ तो मुझे एक विलेज दिख जाता है छोटा सा, लेकिन उससे पहले यहाँ पे मुझे कुछ क्रोकोडाइल मिलते हैं। तो स्टार्टिंग में क्रोकोडाइल मुझे मारने की कोशिश कर रहा था, तो मैं इनसे बदला लेता हूँ और बिना रुके इनको मारना चालू करता हूँ। इसको पहले मैं अपनी लाइटनिंग बोल्ट से ख़त्म करता हूँ और दूसरे को बो एंड एरो से। तो फिर जल्दी से जाता हूँ मैं उड़ते हुए और यहाँ पे मुझे एक दिखता है विलेज, और यहाँ पे पता नहीं कोई अजीब सा राक्षस था जो कि बिना रुके यहाँ पे विलेजर्स को मारा था और दिखने में स्ट्रेंजर थिंग्स का जो डेमोगॉर्गन था उसकी तरह दिख रहा था, पर लेकिन मुंह से आग फेंक रहा था ये, और बिना रुके यहाँ इसने काफ़ी सारे विलेजर्स को यहाँ पे जला के मार दिया था। तो जैसे मैं लैंड करता हूँ मुझे देखता है और फिर मैं इसे पूछता हूँ कि ये कौन है और क्यों मार रहा है। तो ये बोलता है ये है डेमी गॉड और इसको भेजा था लॉर्ड स्केलेटन ने इनको मार के इनकी सोल कलेक्ट करने के लिए। और यार ये लॉर्ड स्केलेटन किसी को भी काम पे रख रहा था, तो फिर बिना रुके मेरे ऊपर भी आग फेंकना चालू करता है। और फिर मैं उड़ता हूँ यहाँ से और जल्दी से पानी में जाके मैं शांत होता हूँ। फिर बिना रुके से लाइटनिंग बोल्ट से मारता हूँ, लेकिन ये फिर से आग फेंकना चालू करता है। तो मैं इसे बचते हुए अपने हथियार से मारना चालू करता हूँ बिना रुके, और फिर उसके बाद कुछ हिट मारता हूँ तो ये एकदम से पूरा आड़ा हो जाता है और अजीब सा दिख रहा था एकदम। तो मैं इसे मारता हूँ कुछ हिट और आखिरी में ग्लास हिट में ख़त्म कर देता हूँ, इसकी भी सोल मुझे मिल जाती है। और फिर दूर में मुझे दिखता है कोलिजियम और मुझे यहीं पे मिलना था हेट्स। तो जल्दी से मैं यहाँ से उठ जाता हूँ और उड़ के मैं सीधा पहुँच जाता हूँ कॉलेजियम में, लेकिन यहाँ पे मुझे कोई भी नहीं दिख रहा था, तो मैं सीधा नीचे उतरता हूँ आराम से। आगे देखता हूँ तो पता नहीं एक ब्लैक कलर की अजीब सी चीज़ थी, उसको तोड़ने की कोशिश करता हूँ, टूटता भी नहीं है। और तभी एकदम से मौसम ख़राब हो जाता है और मैं देखता हूँ आसमान से कूदना चालू करता है हेट्स, और उसी ब्लैक चीज़ के ऊपर कूदता है सीधा, और फिर जल्दी से मेरे पास आता है। और फिर उसके बाद मैं इससे पूछता हूँ कि ये लॉर्ड स्केलेटन मुझे कहाँ पे मिलेगा, तो ये बोलते हैं कि मैं तुम्हें नहीं बताऊँगा, उसके लिए तुम्हें मुझे मारना पड़ेगा। तो मैं बोलता हूँ ठीक है, अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। तो फिर जल्दी से मेरे ऊपर आके अटैक करता है, तो मैं भी इसे अपनी लाइटनिंग बोल्ट से मारता हूँ, लेकिन उसे बचते रहता है ये, और फिर मेरे पीछे भागता है मारने के लिए। तो मैं इसे अपनी बो एंड एरो से मारता हूँ तो कुछ हेल्थ जाती है इसकी, और फिर पता नहीं एकदम से फैंटम आ जाते हैं, तो जल्दी से ये फिर मुझे मारना चालू करता है, और ये फैंटम भी उसके साथ मिलके मुझे मारना चालू करते हैं। और एक अजीब सा टाइप के ज़ॉम्बीज़ भी दिखते मुझे, और पता नहीं ये कौन से राक्षस थे, तो जल्दी से इनको निपटा देता हूँ। और ये एकदम खतरनाक वाला ज़ॉम्बी था जो बॉडी बिल्डर दिख रहा था, इसको भी ख़त्म करता हूँ। और फिर हेट्स मुझे वापस से मारना चालू करता है, तो मैं भी इसे कुछ लास्ट के हिट मारता हूँ और फिर ये मर जाता है। और इसकी सोल मिलने के बाद तो मैं और भी ज़्यादा ताकतवर हो चुका था। तो फिर मौसम भी ठीक हो जाता है जैसे ही मर जाता है। उसके बाद मुझे आगे दिखता है कि इसके मरने के बाद मुझे यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें दिख रही थी, तो जल्दी से मैं जाता हूँ। तो मुझे यहाँ पे पहले मिल जाती है एक आय, और इसकी मदद से मैं लॉर्ड स्केलेटन के पास जा सकता था, और कुछ आर्मर भी मिलता है, तो जल्दी से मैं पहन लेता हूँ। और ये आर्मर था असली REAPER वाला आर्मर। तो जल्दी से तुम बता दो कमेंट में तुम्हें कैसा लग रहा है ये। तो जल्दी से मैं यहाँ से उड़ना चालू करता हूँ। उससे पहले कि मैं लॉर्ड स्केलेटन के पास जाऊँ, मुझे एक और काम करना बाकी था, जो कि था ज़्यूस का बदला लेना। तो मैं ज़ॉम्बी गॉड के कैसल के पास पहुँचता हूँ और मैं इसे पूछता हूँ कि कहाँ पे मिलेगा ये, तो मुझे बताता नहीं है, तो मैं इसे मारना चालू करता हूँ, तो ख़त्म भी कर लेता हूँ। और थोड़ा आगे बढ़ने पर मुझे मिल जाता है इसका कैसल। तो जल्दी से मैं उड़ते हुए जाता हूँ और यहाँ पे मैं देखता हूँ तो मुझे कोई भी नहीं दिखता, और एक अजीब सा टाइप का ज़ॉम्बी फिर आगे से आता है, जो कि शायद हीरो ब्राइन ज़ॉम्बी टाइप था, और बहुत गंदा डैमेज था इसका। एक और शॉट में तो मुझे ख़त्म कर देता। तो मैं इसे लाइटनिंग बोल्ट से मारता हूँ और बिना रुके अपने बो एंड एरो से ख़त्म कर देता हूँ, और इसकी भी सोल मुझे मिल जाती है। जल्दी से कुछ खाता हूँ और अंदर मुझे दिख चुका था ज़ॉम्बी गॉड। तो जैसे मुझे देखता है मुझे पहचान जाता है और फिर बोलता है तुम यहाँ पे क्यों आए हो, तो मैं बोलता हूँ कि मैं तुम्हें मारने के लिए आया हूँ, ज़्यूस का बदला लेने के लिए। तो फिर बिना रुके मुझे मारना चालू करता है और मैं भी थोड़ा दूर हट जाता हूँ और इसको बो एंड एरो से मारता हूँ, कुछ भी नहीं होता। तो मैं इसे लाइटनिंग बोल्ट से मारने की कोशिश करता हूँ, उससे भी ज़्यादा कुछ नहीं होता इसे। तो मैं आखिरी में अपने मेन हथियार से मारता हूँ, लेकिन यार इसका डैमेज बहुत ज़्यादा खतरनाक था सही में। तो मैं इसे दूर से मारने की कोशिश करता हूँ, लेकिन इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है और पता नहीं बीच बीच में इसे लाइटनिंग भी फेंकते रहता है। उसके बाद मेरी हेल्थ बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, तो मैं थोड़ा सा उड़ के अपनी हेल्थ पहले फुल कर लेता हूँ और उसके बाद मैं इसे मारना चालू करता हूँ बिना रुके कुछ हिट, और यहाँ पे एक लास्ट हिट में मर जाता है। और इसकी सोल मिलने के बाद तो अब मैं आराम से मार सकता था लॉर्ड स्केलेटन को। और मरने के बाद यहाँ पे कोई अजीब सी चीज़ ड्रॉप करता है, तो जल्दी से मैं इसे तोड़ना चालू करता हूँ और मुझे यहाँ पे मिलता है एक ख़तरनाक वाला सोल REAPER का हथियार, जो कि पहले मेरे पास था और अभी मुझे वापस से मिल जाता है, लेकिन पता नहीं कुछ अजीब सी चीज़ें मेरे ऊपर अटैक करती है, तो मैंने वो मारना चालू करता हूँ। और बीच में फैंटम, तो भाई फैंटम ने बहुत परेशान किया मुझे इस वीडियो में, तो ख़त्म कर देता हूँ मैं इसको भी। और मुझे जो ये आई मिली थी जल्दी से मैं इसका यूज़ करता हूँ और फिर मैं कुछ देर के बाद यहाँ पे पहुँच जाता हूँ उसी जगह पे जहाँ पे रहता था लॉर्ड स्केलेटन।
और जल्दी से मैं जगह पर पहुँच चुका था। आगे बढ़ता हूँ तो मेरे सामने में था यहाँ पे लॉर्ड स्केलेटन। जैसे मुझे देखता है मेरे पास आता है और मुझसे बोलता है कि अब तुम यहाँ पे आगे मरने के लिए, अब तो मैं तुम्हें इस बारी ज़िंदा यहाँ से जाने नहीं दूंगा। तो मैं इसे बोलता हूँ कि मैं भी इसे नहीं छोड़ने वाला, मैं भी बहुत ज़्यादा ताकतवर हो चुका हूँ। तो फिर उसके बाद हम दोनों एक दूसरे को मारना चालू करते हैं, लेकिन तभी पीछे में एक अजीब सा कुत्ता आता है जो कि मुँह से आग फेंक रहा था। जल्दी से इसको निपटाता हूँ और देखता हूँ तो एकदम से गायब हो चुका था, लेकिन फिर वापस से आके हमला करना चालू करता है और फिर मुझे दे देता है खतरनाक वाला विदर इफेक्ट। तो एक लास्ट गोल्डन एप्पल खा लेता हूँ मैं और फिर इसके बाद मैं इसे मारना चालू करता हूँ अपनी लाइटनिंग से, लेकिन इसकी शॉट बहुत ज़्यादा खतरनाक थी यार। जैसे मुझे मार रही थी मुझे खतरनाक वाला विदर इफेक्ट मिल रहा था। तो मैं जल्दी से भागता हूँ बाहर की तरफ और इसे मारता हूँ कुछ बो एंड एरो के शॉट और फिर आगे वाले रूम में घुस जाता हूँ सीधा मैं। और फिर वापस से मैं ब्रेड खा लेता हूँ क्योंकि मेरी हेल्थ बहुत ज़्यादा कम हो चुकी थी। तो मैं इसे डरता नहीं हूँ, मैं सीधा जाता हूँ और एक लास्ट हिट मार के ख़त्म कर देता हूँ। और पता नहीं इतनी ताकत एकदम से कहाँ से आ गई मेरे अंदर और पूरा एकदम टुकड़ों में बिखर जाता है ये। और इसके बाद अभी जगह का राजा मैं बन चुका था। तो जल्दी से मैं जाता हूँ अपने गद्दी के पास और यहाँ पे जाके अब मैं इस जगह का राजा बन चुका था और अब मैं इस जगह को रूल करने वाला था। तो अगर तुम्हें वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करो और अगर नीचे जो तुम्हें सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है जल्दी से उसे दबा दो। तो यार नीचे अपना फेवरेट पार्ट कमेंट कर दो। मैं मिलता हूँ तुमसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।